हेलो साथियों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का pvrstudy में। आज बहुत ही अच्छा दिख रहा होगा ना छोटा सा गुड्डा स्क्रीन पर। जी हाँ बिल्कुल, आपकी क्लासें बाधित ना हो इस वजह से हमने कोशिश किया कि आपको अच्छी तरह से कुछ ना कुछ क्लासें मिलती रहें। तो चलिए इसी क्रम में हम शुरू करते हैं आगे आपका ये अगला पार्ट देखते हैं और आप इस क्लास को पूरा देखना। आज हम बात करेंगे एरिया, वॉल्यूम एंड आ, क्या बोलते हैं इसे, capacity बोलते हैं, है ना। मतलब क्षेत्रफल, आयतन और धारिता के बारे में बात करेंगे। नाइन नंबर चैप्टर है आपका, ये पांचवा पार्ट होगा क्योंकि उल्टा तरह से क्लास चल रही पीछे से, है ना। चलिए देखिए साथियों, पिछली क्लास में हम लोगों ने बात कर लिया है क्षेत्रफल क्या होता है, ये मैंने आपको बहुत अच्छे से बता दिया है कि किसी भी आकृति के द्वारा घेरे गए संपूर्ण क्षेत्र को उस आकृति का क्षेत्रफल कहा जाता है। मतलब जैसे रेड कलर के अंदर ये जितना जगह ये लिया है, रोकाया है, ये क्या है, इस आकृति का यानी कि इस आयत का क्या है, ये क्षेत्रफल है जितना इसके अंदर में है। बात समझ गए ना। तो ये होता है क्षेत्रफल। एक बार मैं आपको फिर से दोहरा देता हूँ। अगर आयतन की बात करें, देखो आयतन के बारे में अभी हमने बात नहीं किया है, है ना। आयतन में इसमें क्षेत्रफल में अंतर होता है दोनों में। देखिए इसके बारे में यहाँ पर आपको दिखाना भी चाहूँगा, क्योंकि बोलने से ही ज़्यादा कुछ नहीं होता है। देखो यार, आयतन में क्या होता है ना, एक ठोस जितना स्थान घेरता है वो उसका आयतन कहलाता है। ठोस मतलब आप जानते हो, देखो इसके लिए आप ये संकल्पना पहले पढ़ लो तब आपको समझ में आएगा। ऊपर साइड में लिखा है, आप ध्यान से सुनना, दिख भी रहा है, अगर क्वालिटी चेंज करोगे तो अच्छा दिखेगा। शिक्षक प्रशिक्षु से चर्चा करें कि ठोस पदार्थों में लंबाई और चौड़ाई के साथ साथ मोटाई या ऊंचाई भी होती है। यह एक या सभी ठोस एक निश्चित स्थान घेरती हैं। किसी ठोस पदार्थ का कम या अधिक स्थान घेरना उसके आकार पर निर्भर करता है। कहने का मतलब ये हुआ, ठोस मतलब आप जान रहे हो, जैसे अब अगर हम क्रियाकलाप के बारे में एक आपके बात कर देते हैं, आयतन को आप अच्छे से समझ लो, गहराई से क्रियाकलाप समझ लो जो आप घर में कर सकते हो। क्या करना है, धातु के आकार के बेलन लीजिए दो, धातु के आकार के दो बेलन लीजिए, ओ सॉरी, धातु के दो असमान आकार के बेलन लीजिए। देखो बेलन मतलब आप जानते हो, अरे बेलन का मतलब एक लोहे का राड ले लो छोटा सा, या फिर आप बेलना ही ले लो जो रोटी बेलने वाला है, ठीक है, वही ले लो। कहने का मतलब अच्छा समझ में आ रहा होगा ना। लेकिन वो जो बेलना है आपका या बेलन है, वो अलग अलग लंबाई चौड़ाई और मोटाई का होना चाहिए, मतलब बराबर नहीं होना चाहिए। लेकिन आप लकड़ी का बेलन नहीं लेना, चूँकि उसमें इसमें अंतर हो जाएगा। धातु का कोई होना चाहिए, कोई भी दो टुकड़ा ले लो लोहे का, कोई भी राड ले लो, कोई भी सरिया ले लो छोटा छोटा, कोई भी धातु का लोहे का। अब समझना मतलब समझना जो बताने वाला हूँ। हाँ, या फिर आप ऐसा कर सकते हो, आ, हाँ ये चीज़ तो आपको लेना ही पड़ेगा, कोई भी वस्तु, दो वस्तु लेना है। उसके बाद क्या करना है, दो एक समान आकार की बाल्टी में पानी भरिए। दो एक समान आकार की बाल्टी में पानी भरिए। बाल्टी आपके सबके घर में होगी, करके इसको देखना। दो बाल्टी लेना, दोनों बाल्टी लगभग एक समान आकार की होनी चाहिए। अगर बाल्टी नहीं है एक समान आकार की तो आपके घर में गिलास होगा एक समान आकार का, है ना, होगा ना, सबके घर में होगा गिलास एक समान आकार का। आपको क्या करना है, गिलाफे लेना है, दो गिलास लेना आप एक समान आकार का। उसके बाद क्या करना, ये आप करना, धातु वाला छोड़ दो, गिलास वाला करना। दो गिलास ले लेना बराबर बराबर के, उन दोनों में पानी बराबर भरना एकदम, ठीक। उसके बाद क्या करना, दो टुकड़े ले लेना। देखो मैं आपको घर में करने के लिए बता दूं, अगर आपके पास कोई लोहे का राड या कोई चीज़ नहीं मिल रहा, ध्यान से समझना, मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ, करके देखना आयतन समझने के लिए, ठीक है। तो आप ईंट पत्थर का टुकड़ा तो ले सकते हो ना, पत्थर का टुकड़ा तो आपको मिल ही जाएगा, है ना, पत्थर का टुकड़ा मिल जाएगा। उसके बाद क्या करोगे, एक टुकड़ा छोटा सा लेना, एक टुकड़ा बड़ा सा लेना। अब दोनों में पानी बराबर बराबर भरना, दोनों गिलास बराबर हैं। अब इतना बड़ा टुकड़ा मत लेना, गिलास में ना घुसे, ठीक ना। उसके बाद एक टुकड़ा एक गिलास मिला के डुबो देना और एक टुकड़ा एक गिलास में डुबो देना। क्या देखोगे अंतर? जिस गिलास में छोटा टुकड़ा डालोगे उसमें थोड़ा सा पानी गिलास के बाहर निकलेगा या फिर थोड़ा सा पानी का स्तर ऊपर बढ़ेगा। अगर आप पूरा पूरा भरे रहोगे गिलास को, टुकड़े डालोगे तो छोटा वाला टुकड़ा जिस गिलास में डालोगे उसमें थोड़ा सा पानी बाहर बहेगा, है ना, क्योंकि जगह घेरेगा वो। बड़ा सा टुकड़ा जिसमें डालोगे उसमें ज़्यादा पानी बाहर को निकलेगा। निकलेगा कि नहीं, करके देख लेना, निकलेगा। लेकिन हाँ, पहले उसको पानी में भिगो लेना, पत्थर कंकड़ जो भी लेना, मतलब वो पानी सोखे ना, नहीं तो गिलास में डाल दो भैया माटी का ढिल्ला सूख जाए पानी लेकर के, तो पानी बाहर नहीं निकलेगा। बात समझ रहे हो ना? तो मिट्टी का ढीला मत डालना, नहीं तो पानी सोख लेगा, बाहर नहीं निकलेगा पानी, तो कहोगे ये तो गलत बताए। मतलब ऐसा चीज़ लेना जो पानी ना सोखे, मतलब अपने अंदर पानी को ऑब्जर्व ना करे। इसलिए लोहे का सबसे अच्छा रहेगा, लेकिन लोहे का ना मिलेगा, पत्थर ले लेना, पत्थर को पहले पानी में भिगो लेना, तब डालना गिलास में। समझ रहे हो ना? इससे क्या लेकिन समझ में आएगा आपको, ज़रा सोचो जो मैंने बताया ये सब आ, करने से क्या होगा। देखो ये सब करने से ये होगा कि एक बर्तन से थोड़ा पानी बाहर आया, एक बर्तन से ज़्यादा पानी बाहर आया। इससे ये स्पष्ट हुआ कि एक बर्तन का जो आयतन था वो, सॉरी, एक जो ढीले का आयतन था या पत्थर जो भी आपने डाला, धातु का टुकड़ा डाला, उसका आयतन ज़्यादा था, दूसरे का कम था। जिसका आयतन ज़्यादा था उसने ज़्यादा जगह लिया। जैसे आप देखे हो हमारे इंडिया में होता हर जगह, ऑटो में आप बैठते हो तो क्या होता है, दो की जगह चार लोग को बैठाते हैं। जहाँ पतले पतले लोग होते हैं तो भाई बैठ जाते हैं। और कभी अगर आपने गौर किया होगा, अगर ऑटो में बैठ रहे हैं और दो मोटे मोटे पहले से बैठे हैं तीन, और उसमें वो पाँच या चार बैठाना चाहते हैं तो बड़ी मुश्किल होती है। तब क्या कहते हैं, तब कहते हैं कि भैया एक लोग इसमें से पीछे आ जाओ, है ना, एक लोग पीछे आ जाओ, मतलब उसमें सेट कर देते हैं वो पतले लोग को ले जा करके, क्योंकि उनका आयतन ज़्यादा होता है, वो उसमें नहीं आ सकते उतने लोग। बात समझ रहे हो ना? देख रहे हो, ये भी मुसीबत हैरान कर रहे हैं एकदम से। तो ये चीज़ आप समझने की कोशिश करो, ये होता आयतन। जैसे अगर कम जगह है, कोई पतला आदमी बैठेगा वो आ जाएगा उसमें, लेकिन मोटा सा बैठा दो कोई नहीं बैठ पाएगा, क्योंकि उसका आयतन ज़्यादा होता है। बात समझ गए? तो ये चीज़ होता है ठोस का आयतन। अब आप समझ गए होंगे। चलो इसको देख लो ऊपर साइड में, भाई बिल्ली तू किनारे चली जा। देखो क्या मैं बता रहा था, वही बता रहा था कि दो टुकड़ों को बाल्टी में डुबाइए, फिर दोनों से दोनों बाल्टियों के पानी के तलों को नापिए। आप देखेंगे कि बाल्टी एक के पानी का तल बाल्टी दो के पानी के तल से ऊंचा उठ गया। इससे यह पता चलता है कि बेलन पहला जो है बेलन दूसरे से अधिक स्थान घेरता है। एक ठोस जितना स्थान घेरता है वही उसका आयतन कहलाता है। बात समझ गए ना? एक ठोस जितना आयतन आकार घेरता है वही उसका क्या कहलाता है? आयतन कहलाता है। जैसे अगर आप एक गठरी लिए हो भैया, गेहूं भर के रखे हो बोरी में, अगर आप बाहर पढ़ते हो तो आप बहुत अच्छा जानते होगे। बहुत परेशान है यार ये, इनको देख लेते हैं कौन है। हाँ, तो हम बात कर रहे थे कि अगर आप बाहर रहते हैं, पढ़ाई करते हैं, घर से आप चावल दाल लेके जाते हैं, अगर आपने बोरी में पाँच किलो चावल लिया, छोटी सी बोरी में मतलब रखा, थोड़ा सा गठरी बनाया अपनी, तो आप ले जाओगे सीट पे उसको आराम से रख सकते हो। दो लोग बैठे हो, अगर आपने दो तीन किलो चावल लिया है तो बगल में बीच में भी रख सकते हो। क्यों रख सकते हो? क्योंकि वो गठरी कम आयतन वाली है, कम आकार घेर रही है, क्योंकि उसका आयतन कम है, है ना। लेकिन अगर आपने एक बोरी चावल ले लिया पूरा पूरा भर के, तो आप उसको सीट पे बीच में नहीं रख सकते हो, नहीं तो तीन लोग की जगह ले लेगी वो। क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा आकार घेर रही है, उसका आयतन ज़्यादा है। अब समझ गए ना आयतन और ये आकार में क्या रिलेशन होता है। ये एक ठोस जितना स्थान घेरता है वही उसका आयतन कहलाता है। अब मत भूलना ज़िंदगी में आयतन क्या होता है। ये थी आयतन की संकल्पना। इसके आगे अगर हम बात करें, आपने देखा होगा लीटर। देखिए अब इसमें बात आती है धारिता की। हाँ, ये आयतन हो गया, अब धारिता के बारे में बात करते हैं। देखो क्षेत्रफल आपने देख लिया, आपने देख लिया आयतन देख लिया, वॉल्यूम। अब हम capacity देखेंगे यानी धारिता। धारिता क्या होती है? देखिए थोड़ा सा अलग होता है। आपके घर में गिलास है, लोटा है, बाल्टी है, बर्तन सबके घर में है, गरीब है अमीर है, कहीं भी रहते हैं, घर में हैं या अकेले हैं तब भी, है ना। आपने देखा होगा अगर छोटा सा गिलास है तो उसमें कम पानी आता है, है ना। अगर बड़ा सा गिलास है उसमें ज़्यादा पानी या ज़्यादा दूध आएगा। लेकिन अगर एक बाल्टी है तो उसमें क्या होगा, उसमें लोग नहाते हैं, उससे भी ज़्यादा आएगा। इन सब में क्या समझ में आ रहा है आपको? भाई इसमें पाँच लीटर दस लीटर पानी आ जाता है, गिलास में एक दो सौ ग्राम आता है, बड़ा गिलास में तीन सौ ग्राम पाँच सौ ग्राम आ जाता है। देखो अब इसको पढ़ते हैं लेख को। किसी बर्तन में जितना द्रव, द्रव मतलब तरल, देखो द्रव्य अलग है द्रव अलग है, ये बात याद रखना। द्रव्य का मतलब अलग हो जाता है, ठीक, किसी बर्तन में जितना द्रव यानी कि तरल पदार्थ भरा जा सकता है वह उसकी धारिता होती है। आयतन और धारिता में अंतर समझना। आयतन वो होता है कोई वस्तु जितना स्थान घेर लेती है, कोई ठोस वस्तु। यहाँ धारिता में ठोस से मतलब नहीं है। आयतन में क्या है कि कोई ठोस वस्तु जितना स्थान घेरती है वो उसका आयतन कहलाता है। लेकिन धारिता में क्या है, किसी बर्तन के अंदर, किसी बर्तन के अंदर जितना द्रव भरा जाता है वो उसकी धारिता कहलाती है। यदि किसी बाल्टी में चार जग पानी आता है तो बाल्टी की धारिता चार जग होगी। अतः किसी बर्तन द्वारा किसी द्रव के धारण करने की क्षमता उसकी धारिता यानी capacity कहलाती है। capacity को हिंदी में क्षमता भी कहा जाता है, लेकिन क्षमता यहाँ अलग हो जाएगा अगर बोलेंगे तो, फिर वो क्षमता हर किसी की हो जाएगी, अलग बात है। धारिता बोलेंगे तो द्रव के लिए लोगों को समझ में आएगा गणित की भाषा में, क्षमता बोलेंगे तो इंसान की भी एक क्षमता होती है, मशीन की भी एक क्षमता होती है, वो अलग हो जाता फिर, ठीक है। हाँ, द्रव पदार्थों की प्रकृति बहने की है। पानी, पेट्रोल, मिट्टी का तेल, दूध इत्यादि बर्तन में रखे जाते हैं। बर्तन में लंबाई, चौड़ाई तथा गहराई होती है। गहराई को एक प्रकार से ऊंचाई भी कहा जा सकता है, है ना। इसलिए द्रवों की माप भी आयतन के रूप में ही होता है, जिसे धारिता कहते हैं। धारिता की इकाई लीटर होती है। आपने सुना होगा, अगर दूध लेते हैं तो कहते होंगे हम दो लीटर दूध लेते हैं, एक लीटर दूध लेते हैं। दूध बेचते हैं तो कहते होंगे हमारे घर में तीन लीटर दूध बिकता है, आठ लीटर बिकता है, पच्चीस लीटर बिकता है। तो कोई ये नहीं कहता कि हमारे घर में भाई पंद्रह किलो दूध बिकता है। हाँ, कुछ पहले के ज़माना के लोग किलो में बात करते हैं, तब उन्हें कम समझ थी, लेकिन ये द्रव चीज़ जो है वो किलो में नहीं नापा जाता है। कुछ दुकानों वगैरह पे आपको मिल जाएंगे किलो में द्रव चीज़ को, तेल वगैरह बेचते हैं, लेकिन वो अपने फ़ायदे के लिए बेचते हैं, वो अलग बात है, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे, सीधी सी बात है कि ये क्या होता है, धारिता क्या होती है, समझ के कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि कोई भी बर्तन अपने अंदर जितने द्रव पदार्थ या तरल पदार्थ को भर सकता है वो उसकी धारिता कहलाती है। यही होता है धारिता। अब बात करते हैं लीटर की। आपने सुना होगा लीटर, कहते हैं कि एक बर्तन होता है इतना बड़ा सा, मतलब भाई बड़ा सा होता है, यहाँ पे तो नहीं है, मैं दिखा देता, वैसे है बगल। तो उस बर्तन में आखिर कौन सी ऐसी खासियत है जिसको पूरा भरने पे लोग कहते हैं एक लीटर हो गया? उसकी नाप तौल होती है, ऐसे नहीं होता। लीटर वगैरह जो बनते हैं, किलो वगैरह, वो प्रमाणित होते हैं सरकार के द्वारा। ऐसे कोई लीटर अपने से नहीं बना सकता है कि अपने से भाई आविष्कार कर दिया नौ सौ ग्राम वाला लीटर बना दिया, ऐसे नहीं होता, ठीक है, नौ सौ मिलीलीटर वाला। तो एक लीटर जो है, जैसे मान लो एक लीटर है, अब यहाँ देखना ये एक लीटर है, इसके कहते हैं कि इसमें अगर भर दोगे तो एक लीटर दूध, एक लीटर तेल जो भी भरोगे आ जाएगा। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसकी जो लंबाई है, ये चौड़ाई, ये दस सेंटीमीटर होती है। इसकी ऊंचाई भी क्या होती है, दस ही सेंटीमीटर होती है। ये हो गई चौड़ाई और ऊंचाई। अब क्या बच रहा है इसमें, लंबाई, अब लंबाई कहाँ से लोगे? लंबाई, चौड़ाई तथा गहराई। भाई ये तो हो गया मान लो चौड़ाई, ये हो गया, लेकिन ये चीज़ जो टोटल मिला के एक प्रकार से इसको बोलेंगे, यही तो बोलेंगे ना, तो वो क्या होता है, दस दस सेंटीमीटर होता है। इस तरह से दस दस का गुणा करके ये एक हज़ार बनता है, तभी कहते हैं कि एक लीटर में एक हज़ार एम एल होता है। देखो इस लेख को पढ़ लीजिए। लीटर एक ऐसा घनाकार बर्तन है जिसकी आंतरिक विमाएँ इस प्रकार हैं कि उसकी लंबाई दस सेंटीमीटर, चौड़ाई दस सेंटीमीटर और ऊंचाई भी दस सेंटीमीटर होगी। यार मैं समझ नहीं पा रहा हूँ लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई, आपको कन्फ्यूजन कर रहा होगा ना। देखो देखो इसको ऐसे समझो, जैसे अगर मैंने एक लोहे का एक मैंने पत्ती लिया है, प्लेट, ये मान लो लोहे की प्लेट है, ठीक है। आप मोड़ना जानते हो कागज़ को ना, कागज़ को मोड़ के गोला बना लेते हो ना, वैसे इसको मोड़ करके अगर एक लीटर बनाया जाए समझना, तो कहने का मतलब इसकी जो चौड़ाई है वो 10 सेंटीमीटर है, इसकी ये लंबाई भी 10 सेंटीमीटर है, और मोड़ने के बाद जो बनता है एक नया आकृति, मोड़ने के बाद जो एक नया आकार इसका आता है ऐसे वाला, ये इसकी जो गहराई है वो भी क्या होती है, 10 ही सेंटीमीटर होती है। ये चीज़ है, ये 10 सेंटीमीटर अलग है, ये 10 अलग है, लेकिन ये 10 अलग है। तो इस तरह से इसका एक हज़ार एम एल हो जाता है, इसे कहते हैं एक लीटर। यहाँ से आप समझ सकते हैं। वैसे इसका कोई काम नहीं है फिलहाल, मैं आपको गहराई से समझा रहा था इसलिए दिखा दिया, बाकी कोई मतलब नहीं है। हाँ, अब इसमें कह रहा है कि निम्नांकित चित्रों में से चित्र का क्षेत्रफल अधिक है और किसका कम है, ये बताइए तीनों में से। देखो क्या आप इनको देख करके बता सकते हो कि इसमें से किसका क्षेत्रफल सबसे अधिक और किसका सबसे कम है, बता सकते हो क्या? देखो उसको समझने के लिए पहले इसे देख लो, किस चित्र का क्षेत्रफल अधिक होगा, इसके लिए ये क्रियाकलाप पहले देखो। ये क्रियाकलाप मुझे आपको दिखाना था लेकिन मैंने दिखाया नहीं है ना, थोड़ा सा जल्दी कर दिया। देखिए क्रियाकलाप मैं आपको दिखा देता हूँ, समझ लो कि कैसे जानेंगे दो चित्र अगर दिए गए हैं तो उसमें से किसका क्षेत्रफल अधिक होगा, कैसे चित्रों का क्षेत्रफल बता पाएंगे। कागज़ के दो आयताकार टुकड़े लीजिए, इसे आप खुद कर सकते हो घर में। कागज़ का दो टुकड़ा आप ले सकते हो आयताकार का, ऐसे फाड़ लो उसको, है ना। एक टुकड़े की लंबाई पाँच सेंटीमीटर, आपके घर में रूलर होगा, पतली पटरी वगैरह होगी, नाप के फाड़ लो, पाँच सेंटीमीटर लंबाई तथा चौड़ाई दो सेंटीमीटर है। दूसरा एक टुकड़ा ले लो जिसकी लंबाई चार सेंटीमीटर और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर है। लॉकडाउन में बहुत अच्छा मौका है, प्रैक्टिकल कर लो घर में, ठीक है। उसके बाद क्या करोगे, पहले टुकड़े का परिमाप निकालोगे। आप सभी जानते हो कि परिमाप चारों भुजाओं के जोड़ को कहते हैं, तो चारों भुजाओं को जोड़ोगे, ये दो और इधर भी दो होगी, ये पाँच और ये भी पाँच, आप जानते हो पाँच पाँच दस चार चौदह हो जाएगा। दूसरे का भी निकालोगे, दोनों का क्या होगा, परिमाप चौदह सेंटीमीटर ही आएगा। अब बड़ी कन्फ्यूजन की बात है, ये चित्र इतना बड़ा है, ये इतना बड़ा है, दोनों का जो परिमाप है पेरीमीटर वो चौदह सेंटीमीटर कैसे है? ये बात तो ठीक है, क्योंकि कोई वस्तु अगर आप ले लिए हो, एक लंबी सी वस्तु है और चौड़ी कम है और एक चौड़ी ज़्यादा है लंबी कम है, तो बराबर हो सकता है, ऐसी बात नहीं है। ये परिमाप हो गया। लेकिन अब इसका आप बताओगे कैसे क्षेत्रफल किसका अधिक है किसका कम है। देखो इसके लिए क्या करना है आपको, अगर आपको ऐसा कन्फ्यूजन वाले कहीं चित्र दिखें तो उसके लिए आपको क्या करना है, ये चीज़ करना है। यहाँ देखो, यहाँ पर देखो, चौदह सेंटीमीटर परिमाप वाले दोनों टुकड़ों की लंबाई में नापते हुए एक एक सेंटीमीटर की दूरी पर खड़ी रेखाएं खींचिए। लंबाई में नापते हुए देखो, चौदह सेंटीमीटर परिमाप वाला पहले की लंबाई कितना थी, पाँच सेंटीमीटर थी ना। तो कह रहा कि लंबाई में नापते हुए एक एक सेंटीमीटर की आ, क्या करिए, रेखाएं खींचिए। तो भैया चलो मैं खींच लेता हूँ, ये पाँच पाँच सेंटीमीटर, इसके बीच की दूरी जो है पाँच सेंटीमीटर है दोनों रेखा के। तो हमने ये पाँच सेंटीमीटर का खींच दिया, ओ सॉरी पाँच नहीं यार, एक सेंटीमीटर, ठीक है, एक सेंटीमीटर ये हो गया। एक मैंने और खींच दिया इसके बीच की, अब ये कितना हो गया, दो सेंटीमीटर, ये तीन हो गया, ये चार हो गया, और ये कितना हो गया, पाँच सेंटीमीटर, पाँच हो गया ना। फिर कह रहा है इसकी चौड़ाई कितना थी, आपने देखा था दो थी। अब आपको इधर में एक एक सेंटीमीटर की दूरी पर रेखा खींचना है, ये लो मैंने खींच दिया, कितने पर, एक एक सेंटीमीटर पर, याद रखना ये एक सेंटीमीटर पर ये मैंने खींच दिया और ये एक और खींच दिया, यानी कि दो से हो गया ना भाई, एक सेंटीमीटर का ये हो गया, एक सेंटीमीटर का ये हो गया। अब इसको मिला दिया। अब यहाँ गौर से समझो, अब इन खानों को गिनो, आप गिनोगे तो कितना होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, कितना है, दस है ना, दस हो रहा है ना। इसी तरह से जिस आयत का जो लंबाई थी चार थी और उसका चौड़ाई तीन थी, आपको उसमें भी ऐसे ही करना है। बहुत ध्यान से समझो, कर लोगे आप इसको। अगर यार समझना है तो फिर पूरा वीडियो देखो, समझो, नहीं समझ में आया बताओ, कमेंट करो। अब इसमें भी क्या करोगे, चार वाले में लंबाई में पहले चार खींचो आप, ये एक एक सेंटीमीटर पर मैंने एक सेंटीमीटर का हिसाब कर लिया, ठीक। चार का बनाना है, देखो दो सेंटीमीटर हो गया, क्यों, एक इसके बीच में, एक इसके बीच में, ये तीन हो गया, ये चार हो गया। और भैया और क्या करना है, इसकी चौड़ाई तीन दी थी ना ऊपर, तीन, तो इधर साइड में आप तीन वाला खींचो, चलो फटाफट तीन, देखो ये मैंने दो खींच दिया एक एक सेंटीमीटर की दूरी पर, एक ये हो गया, एक ये खींच दिया, देखो दो हो गया, एक और खींचना पड़ेगा चूंकि तीन है ना। अब इसको आप इधर बढ़ा लो, इसमें कोई गड़बड़ नहीं छोटी बड़ी खींचने में। अब इनके खानों को आप गिनिए, इनके खानों को आप गिनो कितना होगा, चलो गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, कितना आया, बारह हो गया ये। और वो कितना हुआ था, वो दस ही हुआ था। यानी कि कहने का ये मतलब है वो आयत जो चार सेंटीमीटर का चौड़ा लंबा और तीन का चौड़ा था, उसका बारह आ रहा है इस तरह से करने पर, और इसका कितना आ रहा है, दस ही आ रहा है, अतः इसका क्षेत्रफल ज़्यादा होगा। बात समझ गए ना। इस तरह से यहाँ लिखा भी गया स्पष्ट रूप से। स्पष्ट है कि पहले टुकड़े में दस खाने तथा दूसरे में बारह खाने हैं, अर्थ, अर्थ स्पष्ट अर्थ है कि दूसरा टुकड़ा पहले टुकड़े से बड़ा है। किसी क्षेत्र को एक सेंटीमीटर भुजा वाले वर्गों अर्थात इकाई क्षेत्र की क्षमता से नापते हैं या मापते हैं, यह देखते हैं कि इकाई क्षेत्र दिए हुए क्षेत्र में कितनी बार आता है या उस क्षेत्र यह माप ही उसका क्षेत्रफल होता है उस क्षेत्र का। समझ गए? तो इस तरह से इसे कह सकते हैं कि ये हो गया क्षेत्रफल का आपका कंसेप्ट। अब इसमें अगर आपसे पूछा जाता है कि इसमें चित्रों में से देख करके बताओ किसका क्षेत्रफल अधिक होगा, भैया गिन लो सभी का, जिसमें ज़्यादा बराबर खाने बन रहे हैं एक एक सेंटीमीटर के उसका अधिक होगा, जिसमें कम बन रहे हैं उसका कम होगा। अब खाने गिनना आपको आता है, सभी में गिन लेना, जिसका ज़्यादा होगा वही क्या है सबसे अधिक है, और जिसका कम है उसका कम है। समझ गए? दूसरा क्वेश्चन देख लो, एक एक अभ्यास एक एक बार में ख़त्म हो रहा है, बहुत अच्छी बात है ये। बहुत ध्यान से समझना, ईमानदारी से समझोगे तो पक्का समझ में आएगा यार, ठीक है। देखो मैं बीच बीच में आपको ये भी बात बता दूं, आपको बोरिंग नहीं लगना चाहिए कि 20 मिनट का हो गया बोरिंग लगने लगा, छोड़ो बाद में पढ़ेंगे। देखो बिल्ली शीशा दिखा रही ना स्क्रीन में, है ना, तो थोड़ा सा धैर्य बना के रखिए, ईमानदारी से मेहनत करिए, नोट्स ज़रूर बनाइए। हम जान रहे हैं कि आप इसे ऐप में देख रहे हो क्लास को, तभी पूरा देखोगे, यूट्यूब पे लोग नहीं देखते पूरा, है ना। तो क्लास को पूरा देखिए, नोट्स बनाइए। अगर हम मेहनत कर रहे हैं, देखो यहाँ लाइट भी नहीं है, तो आप लोग भी मेहनत करिए। लाइट आपको पता है गाँव बहुत कम आती है, है ना, बहुत सारी मुश्किलें चल रही हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम है इस समय वर्तमान सिचुएशन को देखते हुए। ईमानदारी से मेहनत करिए, उम्मीद नहीं खोना है कभी, है ना, उम्मीद नहीं खोना है। वो दो लाइनें याद आ रही हैं। हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखो, हौसलों के तर्कस में कोशिशों का तीर जिंदा रखो, हार जाओ चाहे सब कुछ जिंदगी में, लेकिन एक बार फिर से जीतने का उम्मीद जिंदा रखो। तो बिल्कुल इन्हीं उम्मीदों के साथ हम आगे चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही इंटरेस्टेड होने वाला है। कह रहा कि ए, एक तीन लीटर के जग में पानी भरना है और किससे भरना है, एक पचास एम एल का बर्तन है जिससे पानी भरना है, तो बताओ कितनी बार पानी डालें कि वो बर्तन भर जाए। देखो पहला नंबर तो आप एक छोटा सा दिमाग लगा लो, आधा सा हल्का सा लगा लो दिमाग बस। एक हमारे पास है लीटर, क्या है लीटर, भैया ये टेढ़ा मेढ़ा जैसे भी बने समझ लो बस, दान के बछिया का दांत नहीं देखा जाता है ना, ये लीटर है एक लीटर। और एक हमारे पास छोटा सा बर्तन है, इसको हम कह दें कि ये है आधा लीटर, क्या है आधा लीटर। अब आप हमारे सवाल का जवाब दो। अगर मैं बोलूं कि आधा लीटर वाले बर्तन से भैया दूध भर भर के हमें एक लीटर वाले में डालना है, तो हम कितनी बार भरेंगे कि एक लीटर वाला भर जाए? बहुत सिंपल सा है, कहोगे ये गुरुजी कौन सवाल है, ये तो चूतिया बना रहे हो, है ना। मतलब दो बार अगर आधा आधा लीटर भर के डालेंगे तो एक लीटर वाला भर जाएगा, ये आप जानते हो। तो अगर इसको आप जानते हो तो इसमें का है नानी मर रही भैया, इसको भी बता दो ना। इसमें क्यों पता है, क्योंकि आपको ये मिलीलीटर कंफ्यूजन कर रहा होगा। मिलीलीटर और लीटर में क्या संबंध है ना, तो पहले इनका संबंध हम आपको दिखा देते हैं। देखो यहाँ पर कन्वर्जन हम डिस्क्राइब नहीं करेंगे, उसके लिए आप जीरो लेवल वाला देखिए, मैं आपको यहाँ पे मतलब की बात बताऊंगा। एक लीटर में एक लीटर में एक हज़ार एम एल होता है या मिली होता है, ठीक है, इसको याद रखना। क्या होता है? एक लीटर में एक हज़ार मिलीलीटर होता है, लेकिन ये कह रहा है पचास मिली से भरेंगे हम भैया, किससे भरेंगे? पचास मिली से भरेंगे। तो आप अपने दिमाग में ये बात बसा लो कि कितनी बार भरना पड़ेगा। सीधी सी बात है, जो लीटर वाला दिया है उसे भी मिली में चेंज कर लो या मिली वाला लीटर में चेंज कर लो, तब हिसाब बराबर हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए तीन लीटर को हम मिली में चेंज कर लेते हैं, तो तीन लीटर बराबर कितना हो जाएगा? तीन हज़ार मिली हो जाएगा, एम एल जिसे बोलते हैं, तीन हज़ार एम एल। और चूंकि हमें पचास पचास एम एल से भरना है, है ना, पचास पचास एम एल बोल रहा है, तो इसे पचास एम एल से क्या करेंगे, भाग दे देंगे, काट दो, जीरो से जीरो कट गया, पाँच से काट दो तीन सौ को, तो पाँच छंग तीस साठ आ गया। मतलब कि पचास पचास जो एम एल वाला बर्तन है उससे साठ बार भरेंगे तो तीन लीटर का जग भर जाएगा। बात समझ में आई कि नहीं आई? एक लीटर में एक हज़ार एम एल होता है, मतलब मिली जिसे बोलते हैं। तो भैया तीन लीटर में तीन हज़ार होगा, तीन लीटर में तीन हज़ार होगा, होगा ना। अब कह रहा है ये तीन हज़ार एम एल है, कहने का मतलब ये आपके सामने आ गया कि तीन हज़ार एम एल पानी भरना है भैया या दूध भरना है। अगर हम पचास पचास एम एल से डालेंगे उसमें तो कितना बार उसमें डालें कि वो भर जाए। तो भैया पचास पचास से दो बार डालोगे तो सौ एम एल हो जाएगा, तीन बार डालोगे तो डेढ़ सौ एम एल, चार बार में दो सौ एम एल, इस तरह से एक हज़ार एम एल यानी एक लीटर कितनी बार में आएगा, बीस बार में आएगा ना। बीस बार में एक लीटर होगा तो तीन लीटर लाना है, साठ बार होगा। इस तरह से अगर हम चौथे क्वेश्चन की बात करें तो चौथा कह रहा है कि चार लीटर दूध नापने के लिए दो सौ पचास एम एल के नापने से कितनी बार दूध नापना होगा। अगर आप ज़िंदगी में दूध खरीदे हैं या दूध बेचे हैं तो बहुत अच्छे से जानते होंगे, बचपन में हम लोग बहुत दूध बेचे हैं, क्योंकि आप जानते हो कि हम लोग के यहाँ दूध का बहुत बड़ा सिस्टम होता है शुरू से ही, है ना। तो क्या कह रहा है कि चार लीटर दूध, कितना लीटर, चार लीटर दूध नापना है और दो सौ पचास एम एल का बर्तन है। दो सौ पचास एम एल बहुत लोग अभी नादान होंगे, इसको पौआ बोलते हैं। अरे वो पौआ पीने वाला नहीं, ये पौआ दूध अलग होता है। मतलब पौआ का मतलब जानते हो, एक बटा चार भाग लीटर का, यानी दो सौ पचास एम एल में एक पौआ आता है और पाँच सौ एम एल में आधा लीटर आता है, एक हज़ार एम एल में एक लीटर आता है। तो भैया पहले हिसाब कर लो, दो सौ पचास एम एल से क्या करना है, भरना है, चार लीटर दूध है, चार लीटर में आप सभी जानते हो चार हज़ार एम एल होगा, चार हज़ार एम एल होगा ना। तो इससे दो सौ पचास में कर दो, दो सौ पचास से भाग, एक जीरो से एक जीरो काट दो, पच्चीस से काट दो, कट जाएगा ना पच्चीस से।
जरूर कट जाना चाहिए। पच्चीस से कम पच्चीस, पच्चीस छक्का कितना आएगा भैया, पच्चीस से कम पच्चीस करोगे बचेगा पंद्रह, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ सोलह आएगा। कहने का मतलब चार लीटर दूध लाना है तो सोलह बार आपको एक पौवा वाले बर्तन से नापना पड़ेगा, तब चार लीटर दूध होगा। क्यों? क्योंकि एक लीटर दूध बनाने के लिए आपको एक पौवा से चार बार पलटना पड़ेगा, तब एक लीटर होगा। तो चार लीटर बनाना है तो सोलह बार हो जाएगा ना। तो इस तरह से आप इसको कर लेना। चौथा सवाल अपने मन से कर लेना, दिमाग लगा के कर लेना, इसमें कुछ नहीं बताना है। कह रहा कि दो लीटर बर्तन को दो सौ पचास एम एल के बर्तन से पाँच बार पानी से भरा जाता है, इसके बाद पचास एम एल के नपने से शेष भाग को कितनी बार भरा जाएगा। थोड़ा सा अलग है, बता देता हूँ, नहीं तो कहोगे यार आसान वाला बता दिए सर और जो थोड़ा मुश्किल था उसमें फंसा दिए। नहीं, कह रहा दो लीटर बर्तन है और दो सौ पचास एम एल के बर्तन से उसमें पाँच बार पानी भरा जाता है। तो भैया ये देख लो, पहले पाँच बार अगर ये भरेंगे तो कितना भरेगा, पहले ये देखो कितना भरना हमें। दो लीटर मतलब हमें दो हज़ार एम एल भरना है ना, दो हज़ार एम एल भरना है। और ये कह रहे हैं कि दो सौ पचास एम एल से हम पाँच बार भर देंगे। तो भैया पाँच बार अगर तुम डाल दोगे दो सौ पचास एम एल से तो चार बार डालोगे एक हज़ार एम एल हो जाएगा, चार बार में एक हज़ार एम एल हो जाएगा। और जो अगर तुम पाँचवीं बार पानी डाल दोगे भैया दो सौ पचास एम एल से तो बारह सौ पचास एम एल हो जाएगा। ये थोड़ा दिमाग लगाना। फिर कह रहा जो शेष बचेगा उसको पचास एम एल से भरेंगे, मतलब और छोटका बर्तन ले लेंगे जिससे और टाइम पास हो। लॉकडाउन में वैसे भी टाइम बच रहा है लोगों के पास, है ना। तो कितना बच रहा है पहले ये देखो, जीरो, दस में से पाँच गए पाँच, कितना बचा ये, ये उधार उधार जानते हो ना भाई, कभी कभी कंफ्यूजन कर देता है यार। वैसे समझ लो बारह आठ साढ़े सात सौ ना, साढ़े सात सौ एम एल बच रहा है। अब पचास पचास एम एल से भरोगे तो साढ़े सात सौ एम एल कब होगा ये बताओ, सोचो। पचास पचास एम एल से भरोगे तो साढ़े सात सौ एम एल कब होगा, दो बार भरोगे सौ एम एल हो जाएगा। तो सात सौ एम एल कब होगा पहले ये देखो, दो बार में सौ एम एल हो रहा है, मतलब सात सौ एम एल जो है भैया चौदह बार में होगा। सात सौ एम एल चौदह बार में होगा, एक पचास एम एल और बच रहा है, मतलब पंद्रह बार। कहने का मतलब ये है कि पचास एम एल वाले बर्तन से शेष भाग को कितनी बार भरा जाएगा, कितनी बार भरा जाएगा, पंद्रह बार भरा जाएगा। मतलब दो लीटर के बर्तन से बच्चा अगर पाँच बार पलट दोगे, मतलब दो लीटर के बर्तन में दो सौ पचास एम एल से, तो आप भर लोगे बारह सौ पचास एम एल, मतलब पाँच पौवा भर लोगे। पाँच पौवा भर लोगे, लेकिन कितना पौवा अभी बच रहा है, तीन पौवा बच रहा है। और उस तीन पौवा को पूरा करने के लिए पचास एम एल वाले बर्तन से पंद्रह बार भरोगे, किच्ची भर का रहेगा थोड़ा थोड़ा, तब जाके भरेगा।
तो इसे आप समझ गए, इस तरह से कल्याण हो गया आपका, ये चैप्टर ख़त्म हो गया है। हम्म, अगर आपके मन में कोई और सवाल है, कोई डाउट है तो आप उसे पूछ सकते हैं। निरंतर कोशिश करें और ईमानदारी से कोशिश करें, क्योंकि सही दिशा में और सही समय पर किया गया काम कभी असफल नहीं होता है। देर भले हो जाए लेकिन अंधेर नहीं होती है। तो बस कोशिश करते रहें, हौसला बना के रखें। वर्तमान सिचुएशन जैसे चल रही है, सरकार की जो भी गाइडलाइंस है उसका पालन करें, उसका उल्लंघन ना करें। राजनीति और अपना मंदिर मस्जिद का सिस्टम, अपना धार्मिक मुद्दा बाद में निपटा लें। अभी मानवता की ज़िंदगी की लड़ाई चल रही पूरे संसार में, उसमें अपना सहयोग करें। घर में बने रहें, लॉकडाउन में रहें, है ना। घर में रहोगे तो बार बार मिलोगे और बाहर निकलोगे तो हरिद्वार में मिलोगे। तो भैया हरिद्वार में नहीं मिलना, बार बार मिलना वो ठीक रहेगा, समझ रहे हैं ना। बैठे रहो अपनी कुटिया में, नहीं तो नजर आओगे लुटिया में। ये लॉकडाउन वालों के लिए है। हो सकता है आप इस वीडियो को बाद में देख रहे हो, जब लॉकडाउन ख़त्म हो जाए, सब स्थिति सामान्य हो जाए दो साल बाद। जैसे प्रेजेंट टाइम की मैं बात कर रहा हूँ, अप्रैल 2020 की, इस समय पूरे भारत देश में ही नहीं पूरे संसार में कोरोना की महामारी चल रही है। तो फिलहाल साथियों इस वीडियो में इतना ही। अगर आप इस वीडियो को कहीं डेमो के रूप में देख रहे हैं यूट्यूब पर या फेसबुक पर, तो कृपया इन नंबरों पर संपर्क करें, फ़ोन कॉल करें या व्हाट्सअप करें। यहाँ पर आप तीन तीन भी लगा लेना, तीन दो भी लगा लेना, दोनों नंबर वही हैं, जिससे कि आपको पूरा कोर्स मिल सके और घर बैठे आप आसानी से कम समय में सीख सकें। तो आपके कोई और भी सवाल हैं तो आप निसंकोच बोलिए, उसे कमेंट करिए। इसके आगे हम देखेंगे नेक्स्ट क्लास में। एक बार फिर से आप सभी को कोटि कोटि धन्यवाद, प्रेम पूर्वक हृदय से आभार जो आपने इसे देखा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन रखें और देखते रहें pvrstudy को। pvrstudy को यूट्यूब और फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, ट्विटर, टिकटॉक हर जगह फॉलो करें। जय हिंद। अपना और अपनों का ख्याल रखना, घर में रहना, जिंदा रहना।